शूप रबाद बच्चो आज की तासिका में हम देखेंगे हमारा 14 नंबर का जो लेसन है जिसका नाम है सपताह के दिन ओके तो सभी बच्चे क्या करेंगे अपने अपनी जो किताबे हैं वो निकाल कर खुद के सामने रखिए और इस लेसन के इस लेसन के और द्यान दीजे ठ ठीक है तो ये लेसन जो है वो शिक्षक महोदय मतलब अध्यापक महोदय और छात्रीन के बीच में जो बादचित होती है जैसे मेरे और आपके बीच में होती है वैसे यहाँ पर बादचित है और उस बादचित में सपताह के जितने भी दिन होते है उनके बारे में यहाँ बताया गया है या बाचित की गई है ओके तो चलिए देखते हैं इस लेसन को ठीक है तो यहाँ पर शिक्षक कहते हैं लेसन का नाम क्या है सप्ताह के दिन तो यहाँ पर जो शिक्षक है अध्यापक महोदे बच्चो कल आप विद्याले में पढ़ने क्यों नहीं आएं छात्र कल तो रविवार की छुट्टी थी गुरुजी रविवार को तो विद्याले बंद रहता है ना तो देखे यहाँ पर जो अध्यापक महोदे है वो क्या प्रश्ण पूछते है उस दिन संडे होता है कल कौनसा दिन होता है संडे और संडे चुट्टी के बाद जब आप और तब ये बच्चे इस क्लास में है और तब ये जो अध्यापक महोदे इनसे ये प्रश्ण पूछ रहे हैं क्या पूछ रहे हैं कल आप विद्याले में पढ़ने क्यों नहीं आएं तो छात्रे इस पर कहते हैं कल तो रविवार की छुट्टी थी गुरुजी रविवार को तो विद्याले बंद रहता है ना अध्यापक महोदे ओ मैं तो भूली गया हां कल रविवार था अच्छा आज कौन सा वार है तो दिखिए इस तरह से ये जो अध्यापक महोदे है ये तासिका की शुरुवात करते हैं बच्चों को ये वार सब्ता के जो दिन होते हैं वो स आज कौन सा वार है चात्र आज कौन सा वार है पता नहीं गुरुजी उसके बाद देखे चात्रों को ये पता नहीं होता कि वो रविवार की चुटी के बाद कौन से दिन स्कूल में आई जैसे आप लोगों को पता होता है संड़े के दिन तो चुटी होते हैं और मंड़े क अच्छा मैं एक शब्द कहता हूँ, फिर आप उससे अनुमान लगाना, तो मैं कहूँ ओम, चात्र, ओम, ओम, तो सोम, आज सोमार है, तो यहाँ पर अध्धापक महोदय जी जो है, जो शिक्षक है यहाँ के, तो यह बच्चों को अनुमान लगाने के लिए कह रहे है, मतलब यहाँ पर यह जो पजल जैसे होते है, वैसे यह यहाँ पर हिंट दे रहे है बच्चों को, वो कह रहे है, ओम, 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 तो बच्चे इस पर सोचने लग जाते है, ओम, ओम, यानि क्या हो सकता है, ओम, तो सोम, इसका प्रोनोंसेशन जो है, इसका उच्चारन जो है, सेम है तो बच्चों को ये समझ में आ जाता है कि आज सोमवार है उसके बाद अध्यपक महोदय क्या कहती है देखते है अध्यपक महोदय शाबच आपनी सही आनुमान लगाः अच्छा अब सोमवार के बाद कौन सा वारा आएगा तो यहाँ पर अध्यपक महोदे जब बच्चों को यह पता चलता है कि रेवार की चुटी के बाज आज कौन सा दिन है तो बच्चे बच्चों को वो शिक्षक जो होते हैं वो हिंट देकर कुछ अनुमान लगाने के लिए बोलते हैं हिंट देते हैं और वो सही वार उनको सही वार तक ले जाते हैं और बच्चों को यह पता चलता है और उस वैसे ही दुसरे दिन सो वार के बाद कौन सा वार आएगा ये बच्चों को अध्यपक महोदे पूछते हैं ऑकी उस पर देखें आगले पने पर बच्चों उस पर यह चात्र कहते हैं आप फिर शब्द कही है कई है हम फिर अनुमान लगाएंगे तो यहाँ पर जैसे आपने ये बच्चे कह रहे जैसे आपने पहले हमें हिंट दिया था वैसी आप क्या करिए फिर एक शब्द कहिए और हम फिर क्या करेंगे अनुमान लगाएंगे इस से हम क्या करेंगे, result तक पहुंचेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, देखिया, ध्यपक महोदे, ठीक है, इस बार शब्ध है, जंगल, तो छात्र इस पर विचार करते हैं, जंगल, जंगल, तो फिर मंगल, ओके, तो आज मंगलवार, सोमवार के बाद क्या ये चात्र ये पहचान जाते हैं, पहली जो है, ये पहचान जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो अध्यापक महोदय जी है, इनोंने क्या किया है, उनको हिंट दी है, और उसके कारण ये बच्चों, बच्चों को समझ में आया है कि सोमवार के बाद मंगलवार आएगा, उसके ब है शब्ध है सूध ऐ reflecting जिससे समवार के बाद मंगलवार आता है और मंगलवार के बाद कौन सा वार आता है ये बच्चों को दिया है आणने मरंद लगाने के लिए सूचने के लिए तो उन्होंने एक शब्ध दिया है सूध ओके तो छात्री इस पर पच्छे अनुमान लगाते हैं, पहली का उत्तर यहाँ पर देते हैं, और इसके साथ ही यह जो वार है, सपताह के जो दिन है, वो सीखते हैं, उसके बाद देखें, शाब्बास, आपका यह अनुमान भी सही है, अच्छा, बुद्वार के बाद कौन सा वार आता है, शब्द ह गया है उने कुरू, तो बच्चे इस पर विचयाः करते है कुरू, कुरू तो गुरू बुद्वार के बाद आता है गुरु ऊव, हमारे गुरु जी के नाम का वार, अध्यापक महोद है मेरे नाम का वार, शाबाश आप भी सही है फिर गुरुवार के बाद को सवार आता है शब्द है चुक्र ओके गुरु यहाँ पर क्या दिया गया है गुरुवार क्यों कहा गया है यहाँ पर बच्चों ने अध्यापक महोदाई जी को गुरु जी कहते है तो इसलिए गुरु कुरू कुरू ये शब्द ये पहली का जो छोटा सा हिंट है वो दी है अध्यापक महोदाई जी ने और उसके बाद ये बच्चे जो है अपने अध्यापक जी को गुरु जी ऐसा कहते है तो गुरु वार इसलिए बच्चो ने कहा है आपके नाम का वार गुरु जी के नाम का वार तो गुरुवार को ये बच्चों ने यह कहा है उसके बाद गुरुवार के बाद कौन सा दिन आता है शब्द है चुक्र तो यहाँ पर बच्चे सोचते है चुक्र, चुक्र हाँ तो गुरुवार के बाद आता है शुक्रवार अध्यपक महोदय कहते है शाबाश शाबाश और शुक्रवार के बाद बाल सभा का वार चात्र कहते है इस पर गुरु जी बाल सभा का वार तो शनिवार को होती है तो शुक्रवार के बाद शनिवार अध्यपक महोदय शाबाश शनिवार के बाद चात्र रेविवार की छोट विद्याले बन तो इस प्रकार बच्चों यहाँ पर यह जो शिक्षक महोदय है यह बच्चों को जो सब ताहक के दीन होते है जो डेज ओफ वीक होते है वो यहाँ पर उनका नाम यहाँ पर बता रहे है और यहाँ पर उन्होंने कुछ साथ शब्द दिये है छे शब्द दिय में और बच्चों को ये पहचानने के लिए कहा है तो आपको ये ज्यादा दर बताने की जुरूत नहीं है आपको पता है संड़े के बाद मंडे उसके बाद त्यूजडे वनस्टे थरस्टे ये तो आपको इंगलिश में पता है और आपको रोज यहाँ पर असेंबली में बत यहाँ पर यह जो शिक्षक महोदय इन्होंने बताई है, यह देखेंगे ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले पढ़ने पर, अध्यापक महोदय, शाबाश, शाबाश, इन साथ दिनों से सप्ताह बनता है, बन जाता है, अब मैं आपको इन वारों के नाम की एक कविता सुन आता हूँ, तो यहाँ पर डेज ओफ वीक, जो है हिंदी के डेज ओफ वीक है, मतलब सप्ताह के जो दिन है, यहाँ के बारे में एक कविता इन जो अध्यापक जी है, इन्होंने बताई गई है, यह सुना रहे है, यह कविता कौनसी है, और इसके यह अगर कविता आपने य पहला वार है रवीवार, वार दूसरा सोमवार, वार तीसरा मंगलवार, चोथा वार है बुदवार, वार पाचवा है गुरुवार, छटा वार है शुक्रवार, वार सातवा है शनिवार, सात दिनों का सप्ताह, तो इस तरह से यह जो कविता है, मैंने अभी पढ़ी, फिर से एक बार पढ़ती हूँ, द्यान से सुनिए, वार पहला वार है रविवार, वार दूसरा सोमवार, वार तीसरा मंगलवार, वार चोता है बुदवार, वार पाचवा है गुरु वार, छटा वार है शुक्रवार, वार सातवा है शनी वार, साथ दिनों का है सपता हो, तो यह पर ये जो चात्र वहाँ पर सीक रहे होते हैं उनको ये कविता जो होती है बहुत अच्छी लगती है और उस पर उनका रियक्शन होता है सुन्दर कविता वाँ वाँ तो अध्यापक महोद है इस कविता को हम भी दोराएंगे ऐसा ये बच्चे इन अधर जो ये जो टीचर है इनको बताते हैं और जो ये टीचर है इनके पीछे ये जो बच्चे है वो कविता फिर से दोराते हैं तो इसके कारण ये बच्चे अच्छे से ये जो सब्ताह के दिन है उनको सीक पाते हैं यहाँ पर हम क्या करेंगे जो शब्दार्थ है इस लेसन के वो भी देखेंगे व एक राजा का नाम जो कोरोपांडों के पूर्वज ते चुक्र खट्टापन संस्कृत में इमली को चुक्रफल कहते है संस्कृत का शब्द है ये चुक्र ये क्या है संस्कृत का शब्द है और जो संस्कृत भाषा है उसमें इमली को चुक्रफल कहते है उसके बाद सुध, सुधी, खबर, याद, सब्तह, साथ दिन इस तरह से बच्चो ये जो हमारा लेसन है वो अभी खतम हो जाता है फिर से एक बार हम क्या करेंगे इस लेसन में जो दी गई कविता है फिर से एक बार दोराएंगे ठीक है वार पहला है रहीवीवार, वार दूसरा सोमवार, वार तीसरा मंगलवार, वार चोता वार है बुदवार, वार पाचवा है गुरुवार, छटा वार है शुक्रवार, वार सातवा है शनीवार, सात दिनों का है सब्ता तो इसके साथ ही हमारा यह जो लेशन है वो खतम हो जाता है ओके धन्यवाद